नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में बात करने वाला हूँ biovita, जो pi company का आपका biovita आता है लिक्विड, जो लगभग जो है आपका एक लीटर के आसपास जो आता है नौ सौ रुपये का आपको मिलता है लगभग, और साढ़े चार सौ के आसपास आपको पाँच सौ एम एल का जो डब्बा मिलता है और ढाई सौ एम एल का जो है लगभग ढाई सौ रुपये का आपको जो है डब्बा मिलता है। तो उसके आपको क्या यूज़ है, आप किस तरीके से उसका जो है यूज़ करेंगे, उससे आप और कब आपको उसको यूज़ करना है और उसका आपको क्या-क्या फ़ायदा होने वाला है, तो आज इस वीडियो में आपको फुल डिटेल में बताने वाला हूँ। तो अगर आप चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लें, अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दें ज़रूर। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। फिर जो biovita आपका रहता है उसमें बहुत सारे micronutrients जो है अवेलेबल रहते हैं। आपको पता है कि आपकी जो भी फसल रहती है उसके विकास में, उसकी फ्लावरिंग, उसमें फ्रूट में बहुत ही ज़्यादा जो है वो शुष्क जो तत्व रहते हैं उनकी जो है ज़रूरत पड़ती है। हालांकि बड़े जो आपके एन पी के वगैरह जो माइक्रो मैक्रो न्यूट्रिएंट्स हैं उनकी भी बहुत ज़्यादा ज़रूरत रहती है, पर उसी के साथ साथ जब आपके पौधे में फ्लावरिंग आना, जो फूल है वो आना शुरू हो जाता है, तो उसके बाद जो है उसमें micronutrients की जो ज़रूरत है वो बढ़ती जाती है। उसी से जो आपका फूल है उसकी बढ़ोतरी होती है, आपकी फसल में फूल ज़्यादा आते हैं, कोई सब्जियाँ वगैरह लगाते हैं तो उसके बाद उसमें जो है फूल टिकता है, उससे आपकी जो है फ्रूट बनता है, फ्रूट के बाद वो तैयार होता है, उसका साइज़ बनता है, उसके आकार हर एक चीज़ में जो है आपका जो biovita है वो बहुत ज़्यादा जो है यूज़ होता है। तो आपके जो biovita रहता है उसमें जो है लगभग आपका sulphur, magnesium, calcium, sodium, boron, iron, magnesium, copper, zinc और बहुत सारे जो you useful जो micronutrients है वो अवेलेबल रहते हैं, जो कि आपकी पौध विकास के लिए बहुत ही ज़्यादा जो है इंपॉर्टेंट रहते हैं। और बात करते हैं दोस्तों आगे से डोज़ की, तो आप इसको लगभग इसके साथ आपको ढक्कन मिलता है जिसमें कि जो है आपको पर एम एल बताया जाता है कि आपके पास किस तरीके का जो डब्बा रहता है। तो मैं बात करूंगा कि जो 16 लीटर का आपका पंप आता है उसमें जो है आप लगभग 35 से 50 एम एल तक जो है इसका डाल सकते हैं। वो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि अगर आप फास्ट जो है स्प्रे करते हैं, अगर आपके पास आप फास्ट तरीके से स्प्रे करते हैं तो उसमें आप जो है लगभग 50 एम एल के आसपास उसमें मिला सकते हो, और अगर आप धीरे स्प्रे करते हो तो आप उसमें जो है 35 एम एल के आसपास जो है 16 लीटर के पंप में मिला सकते हो। और मोटा अनाज जो आपका रहता है लगभग जैसे गेहूं हो गया आपका, धान वगैरह, उन फसलों में आप इसकी छिड़काव जो है दो बार कर सकते हैं। जब आपकी उसमें फूलदाना आना शुरू हो जाता है तो उस दौरान लगभग 15 दिनों के गैप में आगे पीछे आप इसकी जो है स्प्रे कर सकते हैं, जिससे आपके जो है दाना बहुत ही अच्छा जो है लेगा और पौध विकास उस उस वक्त जो है बहुत अच्छे तरीके से चलेगा और उसमें दाना जो है ज़्यादा भरेगा और बहुत ही अच्छा दाना बनेगा। और बात करते हैं आगे सब्जियों की। सब्जियों में आप जब आपकी सब्जियों में जो है फ्लावरिंग आना शुरू हो जाती है तो उस दौरान जो आपके पौधे को बहुत ही ज़्यादा जो है शुष्क जो छोटे तत्व रहते हैं उनकी ज़रूरत पड़ती है। हालांकि बड़े जो माइक्रो मैक्रो न्यूट्रिएंट्स होते हैं उनकी मात्रा जो आप अपने पौधे को जो है पूर्ण तरह से दे सकते हो।
तो जो micronutrients की बात आती है तो वो जो है अपना कार्य बहुत अच्छे तरीके से करते हैं, सरल तरीके से करते हैं, क्योंकि उस वक्त आपके पौधे में जो है फूल आना शुरू होते हैं, उसके साथ साथ उसकी ग्रोथ भी होती है, उसकी टहनियाँ भी बढ़ती हैं, पत्तियाँ बढ़ती हैं और फूल के साथ साथ उसमें फ्रूटिंग आना भी स्टार्ट होती है। तो उसके जो है पौधे के ऊपर बहुत बड़ा स्ट्रेस पड़ता है। तो उस दौरान जो है उसकी micronutrients बहुत ही ज़्यादा डिमांड में जो है उसकी उसको ज़रूरत होती है। तो उन ज़रूरतों को पूरा करने के लिए biovita बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट रहता है। इसकी स्प्रे आपने जो है हर पंद्रह से बीस दिनों में एक बार ज़रूर करनी है। जब से आपके कोई भी फसल आपकी रहती है, कोई भी सब्ज़ी आपकी लगती है, हर एक सब्ज़ी में आपकी जो है इसकी छिड़काव आप कर सकते हो। पंद्रह से बीस दिनों में एक बार इसका छिड़काव करना ज़रूरी रहता है। जो डोज बता दिया लगभग आप पैंतीस से पचास एम एल के बीच में जो है सोलह लीटर के पंप पे डाल सकते हो और जितने आपके पंप लगते हैं उसी के अकॉर्डिंग आप उसमें स्प्रे करें। छोटी बड़ी फसल आपकी अभी छोटा है बड़ा है तो उसके अकॉर्डिंगली अलग अलग फसल में ये यूज़ आप करोगे इसी तरीके से। तो इसका हर पंद्रह से बीस दिनों में एक, एक बार आपने स्प्रे करनी है और आप देखोगे कि आपकी फसल किस तरीके से बूस्ट होती है, किस तरीके से उसमें जो है बहुत अच्छा जो है आपको रिज़ल्ट लगभग दूसरे से तीसरे दिन आपको देखने को मिल जाएगा कि आपकी पौध जो है किस तरीके से हरियाली लेती है और उसमें जो है किस तरीके से उसकी फ्लावरिंग होती है, उसमें फ्रूटिंग कितने अच्छे तरीके से जलती है। और इसका साइड इफ़ेक्ट एक रहता है कि अगर आप एक बार स्प्रे कर लेते हो आपकी फसल बहुत अच्छे तरीके से बूस्ट करती है, उसमें जो है बहुत ही ज़्यादा जो है विकास होता है। उसके बाद अगर आप स्प्रे करना छोड़ देते हो तो वो आपकी जो फसल रहती है वो बहुत ही लो चली जाती है। आपको लगता भी ऐसा कि लो जा रही है, हालांकि आपकी फसल एवरेज रहती है, पर आपको लगता है कि वो बहुत ही लो जा रही है क्योंकि उसको पहले एक बूस्ट मिल चुका होता है स्प्रे का। तो बेटर रिजल्ट के लिए लगभग आप जो है इसकी छिड़काव जो है पंद्रह से बीस दिनों में एक बार ज़रूर करें। आपकी फसल लगभग जो है ढाई से तीन महीने चलती है, तो उसमें आपका ज़्यादा कॉस्ट इसमें नहीं आती है। जितनी इसकी कॉस्ट है उससे ज़्यादा जो आपको ये रिज़ल्ट देके आपकी फसल में जो आपको मुनाफा दे देती है। मुझे पता है थोड़ा कॉस्टली प्रोडक्ट है, लगभग नौ सौ रुपये पर लीटर, और एक लीटर में आप बात कर रहे हैं कि अगर आप पचास एम एल एक में डालते हो तो लगभग जो है आपके बीस ही पंप बनेंगे आपके लगभग जो है सोलह लीटर के। तो थोड़ा कॉस्टली है, तो उसके अकॉर्डिंगली आप इसको रिज़ल्ट भी आपको बहुत बेहतर मिलेंगे। तो दोस्तों इसके ऊपर ही डिपेंड ना रहें, इसके साथ साथ जो आपके फंगीसाइड आते हैं, जो इंसेक्टिसाइड आते हैं, जो भी आपके टॉनिक वगैरह, जो भी आप खाद लगाते हो, पानी लगाते हो, स्प्रे करते हो, उसका छिड़काव भी इसके साथ साथ जो है जो है संचालित रखें, उसको भी जो है पूर्ण तरीके से टाइम टू टाइम करते रहें। जिस तरीके से आप करते हो हर दस, आठ से दस दिनों में एक बार उनको भी करते रहें फंगीसाइड और इंसेक्टिसाइड को, उससे भी आपको बहुत अच्छे तरीके से जो है आपके पौधे में जो है विकास मिलेगा। आप जो है biovita के ऊपर डिपेंड नहीं रह सकते कि यही आपको सब कुछ करके देगा, क्योंकि अगर आप फंगस से नहीं बचाओगे, अगर आप उनको कीड़ों से नहीं बचाओगे तो आपकी फसल जो है धरी की धरी रह जाएगी। आपका जो अदर आपका जो जो भी एक्सपेंस होता है, जो भी आप खर्च करते हो, वो आपका जो है निष्फल चला जाता है, आपको बिल्कुल लॉस में चले जाते हो। तो इस तरीके से ये एक जो है आपके पौधे को बूस्ट देता है, जो कि बहुत ही अच्छे तरीके से आपको ग्रोथ करता है आपके पौधे को और आपको अच्छी फसल देता है और आपकी फ्रूटिंग अच्छी अच्छी होती है। तो दोस्तों और लास्ट बात आती है कि आपने इसकी स्प्रे कब तक जो है जारी रखनी है।
तब तक दोस्तों जब तक आपकी फसल जो भी आपकी सब्ज़ी लगाई हुई है, जो भी आपकी उसमें जो है फ्लावरिंग आती है, जब तक उसमें फ्लावरिंग चलती रहती है तो अब तक आप इसको में ऊपर जो है biovita की जो स्प्रे रहती है वो हर पंद्रह से बीस दिनों में एक बार इसकी स्प्रे करना आपको ज़रूरी रहती है। और तब तक रहती है जब तक उसमें फ्रूटिंग आती है, फ्लावरिंग आती है, सॉरी फ्लावरिंग जब तक आपकी आती है तब तक उसकी स्प्रे करना अनिवार्य रहती है। और फ्लावरिंग आने के लगभग पंद्रह दिनों तक आपकी उसकी स्प्रे करनी है ताकि आपका जो साइज़ है उसमें भी वृद्धि हो, क्योंकि फ्लावरिंग आपकी तब तक चलती रहती है जब तक आप नीचे से फसल को तोड़ान भी करते रहते हो और लास्ट में जब तक उसका साइज़ नहीं बन जाता तब तक आप इसकी स्प्रे कर सकते हो। लगभग पंद्रह से बीस दिन आगे तक इसकी स्प्रे करते रहें। इसी के साथ दोस्तों अगर आपका कोई सवाल या सुझाव रहता है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। अपना मूल्य समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।